इस video में आपके साथ शेयर करूंगी January मंथ में hibiscus यानी गुड़हल plant का कंप्लीट केयर। टेम्परेचर भी थोड़ा थोड़ा गर्मी के तरफ आगे बढ़ रहे हैं, जो hibiscus plant के लिए बहुत ही बढ़िया टाइम आने वाला है। इस टाइम हम hibiscus plant में अच्छे से केयर कर लेंगे तो, तो plant एकदम रूट से बूस्ट हो जाएगा flowering के लिए। कौन सी खाद देना वो भी आपके साथ शेयर करूंगी, कौन सा लिक्विड fertilizer देना है वो भी शेयर करूंगी। और मैं इस video में एक पीजीआर यानी plant ग्रोथ रेगुलेटर भी plant में स्प्रे करूंगी, वो भी इसी video में आपके साथ शेयर करूंगी। जैसे इस तरह बर्ड्स बन रहे हैं तो हम ऐसे केयर करेंगे कि ये बर्ड्स पूरा खिलना स्टार्ट हो जाएगा, एकदम पीला होके plant से झड़ेगा नहीं और पीछे पीछे न्यू न्यू बर्ड्स भी आते रहेगा। गुड़हल ऐसा एक plant है जैसे अभी से जिस plant आप डॉर्मेंसी पे चले गए थे, अभी न्यू न्यू पत्ता भी आना चालू हो जाएगा और आगे से एकदम अक्टूबर नवंबर मंथ तक फूल खिलाते जाएगा। तो आज का hibiscus का केयर ऐसे रहेगा कि plant हेल्दी बना रहे, plant अंदर से एनर्जी के साथ बूस्ट होते रहे, न्यू न्यू कलियां जैसे हम लेके आएंगे और जो कलियां ऑलरेडी बन गए हैं वो भी plant से झड़ेगा नहीं। देखिए ये देसी hibiscus का plant है, फूल आपको छोटा-छोटा दिख रहे हैं पर फूलों का कमी नहीं है, बर्ड्स का कमी भी नहीं है। और अब तो January मंथ तो आ ही गए, तो plant डॉर्मेंसी पे जाने का कोई मूड पे नहीं है। तो मेरा hibiscus plant डॉर्मेंसी पे नहीं जाते हैं। मैं जिस तरीके से क्या टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ आप उसको फॉलो करेंगे तो आपका plant भी देखे होंगे आप इस विंटर में, आपका plant भी आप देखे होंगे कि plant डॉर्मेंसी पे नहीं गए। सर्दी का कारण में फूलों का साइज थोड़ा छोटा हो जाता है पर फूल देना plant बंद नहीं करते हैं। तो आप देख ही पा रहे हो फ्रेंड्स कितना सारा कलियां मेरा देसी hibiscus plant में आपको दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये जो कलियां है आप धीरे-धीरे मैच्योर होना शुरू हो जाएगा और साथ में हम एक अच्छे से पीजीआर भी स्प्रे करेंगे plant में, तो फूल खिलने में, फूल कलियां झड़ने में, पत्ते गिरने में, जो भी डेफिशिएंसी के कारण में plant का लीव्स, plant का कलियां पीला पड़ जाता है, झड़ जाता है, वो प्रॉब्लम हमारा plant में नहीं आएगा। और देखिए मैं जो plant आपके साथ शेयर कर रही हूँ, काफ़ी plant आपके साथ शेयर करूँगी इस video में। आप देखे होंगे आप एक भी मिलीबाग मेरा plant में नहीं देख पाएंगे। कुछ टाइम पहले, कुछ दिन पहले आपके साथ शेयर किया था, काफ़ी मिलीबाग का प्रॉब्लम मेरा plant में आना शुरू हो गए थे। तो मैं जिस तरीके से केयर आपको बताए थे कि किस तरह मिलीबाग से आपका plant दूर रहेगा, मैं उसी ट्रीटमेंट को ही अपनाए। और देखिए मेरा plant में एक भी मिलीबग आपको नहीं दिखेगा। तो hibiscus plant में कलियाँ बनने के पहले आपको मिलीबग का ट्रीटमेंट ज़रूर कर लेना है, क्योंकि मिलीबग छोटा-छोटा बहुत ही खाली आंखों में भी कभी-कभी दिखता नहीं है और plant का टिप्स में बैठे रहते हैं। जैसे न्यू न्यू बर्ड्स फॉर्मेशन होना चालू हो जाता है, वहाँ से plant का जो बर्ड्स है, न्यू बर्ड्स, वो कट करके झड़ जाता है। तो मिलीबग ट्रीटमेंट आपको ज़रूर कर लेना है, plant में मिलीबग लगे ना लगे, तभी plant में आप छोटा-छोटा कलियां बनना शुरुआत देख पाएंगे। मैं जब भी hibiscus plant में अच्छे तरीके से केयर कर लेती हूँ, मेरा plant का केयर शुरू होता है गुड़ाई, यानी plant का जड़ों में अच्छे से मैं गुड़ाई कर लेती हूँ। और गुड़ाई मैं किस दिन कर लेती हूँ, जिस दिन मैं plant में fertilizer देती हूँ उस दिन मैं गुड़ाई नहीं करती हूँ। उससे एक से दो दिन पहले मैं अच्छे तरीके से plant को गुड़ाई करके ऐसे ही छोड़ देती हूँ, ना पानी देती हूँ ना उस दिन कोई fertilizer दे देती हूँ। तो गुड़ाई करने से क्या-क्या बेनिफिट होता है, जैसे आप plant में गुड़ाई करके छोड़ देंगे क्या होगा, सबसे पहले जड़ों में अच्छे से हवा लगेगा, एकदम मिट्टी के अंदर कोई ऐसे टाइटपन है वो ढीला हो जाता है, यानी मिट्टी लूज हो जाता है। बहुत ही अच्छे से एयर सर्कुलेशन होने के कारण में मिट्टी के अंदर भी जो बैक्टीरिया रहते हैं, गुड बैक्टीरिया, वो भी और भी एक्टिव हो जाता है। मिट्टी के अंदर एयर ही पूरा ऑक्सीजन बना रहता है, plant का रूट्स हेल्दी रहते हैं। तो हमेशा आप इस तरीके से plant में गुड़ाई करा करिए। जब भी आप plant में fertilizer देंगे, बहुत ही एक से दो दिन पहले आपका, अ, जो मिट्टी का नमी है उसके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं कि आपका hibiscus का plant का मिट्टी में कितना नमी है। ज़्यादा सूखापन है तो एक दिन पहले आप गुड़ाई करके नेक्स्ट डे fertilizer दे के आप पानी डाल दीजिए। और आपका hibiscus का जो सॉइल है वो थोड़ा सा नमी है तो आप दो दिन के लिए भी छोड़ सकते हो। उसके बाद अच्छे से सनलाइट भी लग जाएगा, अच्छा से हवा भी लग जाएगा, तो मिट्टी सूख जाएगा। और गुड़ाई करने से सबसे बढ़िया बेनिफिट ये भी रहता है कि plant का जड़ों में फंगस लगना स्टार्ट हो जाए कि और कोई बीमारी लगना स्टार्ट हो जाए तो तुरंत जैसे आप गुड़ाई करेंगे एक नेचुरल प्रोसेस से कोई भी इंसेक्ट लगे, कोई भी पेस्ट लगे, कोई फंगस लगना शुरू हो जाए तो एकदम से ख़त्म हो जाता है। और मिट्टी को अच्छे से गुड़ाई करने से एक बेनिफिट और भी होता है कि जिस सॉइल में plant लगा हुआ है आप रिपोर्टिंग नहीं करेंगे तभी भी वो सॉइल बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है। फिर आप जब fertilizer ऐड करेंगे तो पुराना सॉइल भी धीरे-धीरे रिचार्ज होते रहेगा। तो हर कोई plant में एकदम परफेक्ट सॉइल यही पसंद होता है कि सॉइल थोड़ा सा सॉफ्ट रहे, जो गुड़ाई करने से, गुड़ाई करने के साथ साथ मिट्टी के साथ न्यू fertilizer ऐड करने के साथ साथ एकदम परफेक्ट सॉइल बन जाता है हर कोई plant के लिए। और सॉफ्ट सॉइल में plant का रूट्स बहुत ही अच्छा तरीके से डेवलप्ड भी होना शुरू हो जाता है। तो हम गुड़ाई का काम बहुत अच्छे से कर लिया है। अब बारी आता है कि कौन सा fertilizer hibiscus plant में आज देना है। और ये जो मैं fertilizer दूंगी, गुड़ाई करने के साथ साथ मैं नहीं दे रही हूँ, दोबारा आपको रिपीट कर रही हूँ। मैं गुड़ाई करके दो दिन तक छोड़ रखी थी। तो चलिए आप दिखाती हूँ कौन सा fertilizer हमको लेना है। देखिए ये है ऑर्गेनिक पोटेशियम का ग्रैनुअल। मैंने इसको लिया था और मैंने इसको भी दो दिन के लिए पानी में भिगो के रख दिया था। ये जो ब्लैक कलर का आप लिक्विड देख रहे हो, इसमें सिर्फ ये ऑर्गेनिक पोटेशियम का ग्रैनुअल है। और इसके साथ और एक खाद हमको देना है, तो वो भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपके पास ऑर्गेनिक पोटेशियम नहीं है तो इसके जगह अल्टरनेटिव कौन सा fertilizer आपको देना है वो भी आपको इसी video में दिखा दूंगी। देखिए मैंने कितना सारा ये खाद बना के रखी हूँ। ये कौन सा खाद है? ये है use tea leaves. चाय बनने के बाद मैंने चाय पत्ती को अच्छा से धो लिया, उसके बाद कड़ी धूप में मैं सुखा लिया। यहाँ पे मैं कोई शेडी एरिया पे चाय पत्ती को यूज़ चाय पत्ती को नहीं सुखाया था, मैंने कड़ी धूप में सुखा के देखिए इकट्ठा करके रखी हूँ, जो हमारा plant के लिए बहुत ही बढ़िया एक खाद का काम करेगा। दो दिन बाद plant का सॉइल आप देखिए किस तरह एकदम सूखे हुए हैं और plant का मिट्टी कितना भुरभुरा आपको दिखाई दे रहे हैं। आपको use tea leaves आप यूज़ इस्तेमाल करेंगे तो एक मुट्ठी यूज़ करा हुआ ये जो चाय का पत्ती का fertilizer ये आपको plant में डाल देना है और मिट्टी के चारों तरफ अच्छा से मिट्टी के साथ आपको मिक्स कर देना है। आप फ्रेश टी लेंगे तो आपको क्वांटिटी बहुत ही कम रखना है। एक दस इंच गमले के लिए आपको एक टेबलस्पून लेना है, पर मैं यूज़ करा हुआ टी लीव्स ले रही हूँ, इसलिए मैं एक मुट्ठी plant का जड़ों में मैं डाल दूंगी। नेक्स्ट आपको कब देना है, एक से डेढ़ महीने के बाद फिर आपको इस तरह यूज़ करा हुआ टी लीव्स एक मुट्ठी आपको plant का जड़ों में दे देना है। अब मैं दे रही हूँ ये पोटाश, ऑर्गेनिक पोटाश जो मैं लिक्विड फॉर्म में बना लिया था, उस लिक्विड को एक से डेढ़ कप तक मैं दे रही हूँ। अब इस तरह ग्रैनुअल फॉर्म में ऑर्गेनिक पोटेशियम ले लेंगे तो आप मिट्टी पे भी आप एज ए ड्राई fertilizer भी आप डाल सकते हो। एक से दो स्पून आप मिट्टी पे डाल सकते हो, पर मैं लिक्विड fertilizer दे रही हूँ। मैं हर हफ्ता इस तरह लिक्विड fertilizer यानी लिक्विड बना के डालते रहूँगी, इससे मेरे को रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा मिलता है। क्योंकि ये जो ग्रैनुअल है ना, ये पानी में घुलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो काम करने में भी थोड़ा टाइम लगा देते हैं plant, इसलिए मैं लिक्विड बना के ऐसे डालूँगी कि तुरंत plant का जड़ों में ये पहुँच जाएगा और plant अपना काम करना शुरू करेगा। मेरे पास जितना गुड़हल का plant है, कि हाइब्रिड हो, कि मिनिएचर हो, कि देसी हो, जो भी गुड़हल का plant है, मैं सारा plant में यही काम कर लूँगी। इस fertilizer को दे दूँगी। इस तरह मैं अच्छे से गुड़ाई करके भी रखी हूँ। इसके बाद मैं plant में स्प्रे करूँगी बहुत ही अच्छा एक पीजीआर। यहाँ पे और एक बात आपको बोल देती हूँ फ्रेंड्स, दोबारा रिपीट कर देती हूँ, आपका plant में मिलीबग लगा हुआ है तो मिलीबग के लिए आपको ट्रीटमेंट भी कर लेना है और उसके साथ साथ ये पीजीआर जो आपको plant में स्प्रे करके दिखाऊंगी वो भी आपको कर लेना है। पर मैंने आप मिलीबग के लिए कोई स्प्रे नहीं करूंगी क्योंकि मेरा plant में अभी एकदम फ्रेश है, कोई मिलीबग नहीं है। तो मैं बीच बीच में मिलीबग के लिए ट्रीटमेंट भी करते रहूंगी, पर आज का video में आपको पीजीआर स्प्रे करके ही दिखाऊंगी। यहाँ पे देखिए नेट पॉट लगा हुआ है, तभी भी plant बहुत ही हेल्दी है, फूल भी खिला के देते हैं। तो ऐसे बात नहीं होता है कि plant आप जब लगाएंगे उसका जो रूट्स है उसमें नेट पॉट लगा हुआ होता है तो आपको निकाल के ही plant को लगाना है। कभी-कभी नेट पॉट आप हटाने जाएंगे तो plant अच्छे से ग्रो करने के जगह पे plant सूख जाता है, मर भी जाता है। तो आप नेट पॉट प्लीज़ हटाया मत करिए, तभी भी आपका plant बहुत ही अच्छा से ग्रो करेगा। बार बार एक ही चीज़ आपको दिखा रही हूँ कि ये जो चाय पत्ती का fertilizer है, ये डालने से पहले मिट्टी देखिए कितना अच्छा से गुड़ाई करके हमने एकदम सुखा लिया है। उसके बाद जैसे हम plant में fertilizer दे रहे हैं, plant तुरंत एकदम fertilizer ले लेते हैं, यानी fertilizer का असर भी तुरंत ही दिखाई देते हैं। तो आपको plant में इस तरह ही fertilizer दे देना है। तो देखिए मैंने हर plant में सेम fertilizer डाल के आपको दिखा रही हूँ। आप देखिए ये जो मैंने पीजीआर लिया है, ये कौन सा पीजीआर है, ये है मिराकुलान। इसके लिए मैं सेपरेट video भी बना के आपके साथ शेयर किया है। आप चाहो तो डिटेल्स इन्फॉर्मेशन लेने के लिए मिराकुलान के ऊपर जो video है कुछ दिन पहले ही मैंने आपके साथ शेयर किया था, आप एक बार उस video को चेकआउट कर सकते हो। जैसे देखिए कितना मोटा मोटा कलियां बन गए हैं, ये देखिए कितना भर भर के plant में कलियां आ रहे हैं। तो plant को अच्छे से टेक केयर करने के बाद ही जब ये कलियां खिलने से पहले झड़ जाता है तो बहुत ही बुरा लगता है, हमारा सारा मेहनत बेकार हो जाता है। तो अब मिराकुलान पीजीआर को इस्तेमाल करेंगे आपका plant में तो ये प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आएगा। और मिराकुलान क्या करते हैं, plant में बड्स बनाने के लिए भी मदद करते हैं। और hibiscus का plant जैसे एक हेवी फीडर plant भी है और एक्स्ट्रा केयर भी करना पड़ता है।
एक लीटर पानी में सिर्फ आपको चार से पाँच ड्रॉप ये मिराकुलान ले लेना है, अच्छे से सेक कर लेना है और plant को आपको स्प्रे कर देना है। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान पे देती हूँ फ्रेंड्स कि ये जो मिराकुलान है आपको plant का सॉइल में इस्तेमाल नहीं करना है। सिर्फ आपको पत्ते में, हर ब्रांच का टिप्स में, नोड एरिया में आपको अच्छे तरीके से स्प्रे कर देना है। और मिराकुलान यानी ये पीजीआर का स्प्रे आपको कितना दिन में कर लेना है, हर हफ्ता आप कर सकते हो, हर दस दिन बाद बाद आप कर सकते हो। इसके अलावा plant को आपको अच्छे से धूप देना है और मिट्टी सूखने पे ही hibiscus plant में आपको पानी देना है। एकदम सूखा के नहीं देना है, यानी एकदम ड्राई करके नहीं देना है। हल्का हल्का जब मिट्टी आपको सूखे देखे तभी मिट्टी पे आपको पानी दे देना है। और देखिए इस तरह बनाना पील fertilizer को आपको थोड़ा सा एक चुटकी भर हल्दी पाउडर में आपको डिप करके रखना है पानी में। दो से तीन दिन डिप करने के बाद आप plant में दे सकते हो। जो ऑर्गेनिक पोटेशियम आप नहीं इस्तेमाल कर रहे हो तो इस तरह बनाना पील fertilizer से आपको plant को फर्टिलाइज करना है। तो video का एंड पे आ गए हम, आपको और एक बार रिपीट कर देती हूँ। आज का ये जो fertilizer, organic potassium fertilizer आपको हर हफ्ता गुड़हल का plant में दे देना है इस तरह लिक्विड बना के। उसके बाद जो चाय पत्ती का यूज़, चाय पत्ती का इस्तेमाल किया है हमने, उसमें एक से दो मंथ का गैप में आपको दे देना है। पीजीआर को आपको स्प्रे कर लेना है हर हफ्ता में। जब आप मिट्टी में, सॉइल में fertilizer दे रहे हो उसी दिन ही आप पीजीआर का इस्तेमाल कर लीजिए, तो दोनों काम आपको एक साथ हो जाएगा। और आपका plant में मिलीबग लगा हुआ है तो मिलीबग को भी आपको ट्रीटमेंट करना है। काफ़ी ऑर्गेनिक ट्रीटमेंट आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जैसे आप डेटॉल का स्प्रे कर सकते हो, आप बेकिंग सोडा का स्प्रे कर सकते हो, आप नींबू पानी का स्प्रे कर सकते हो, आप इनो का इस्तेमाल कर सकते हो, साथ में नीम ऑयल तो है ही। आप हैंड वॉश से भी plant को अच्छे से वॉश कर सकते हो। तो काफ़ी तरीका आपके साथ शेयर किया है, आप ज़रूर मिलीबग का ट्रीटमेंट video चेक कर लीजिए और भी ज़्यादा जानकारी के लिए। और रिपोर्टिंग का बात करूं, क्योंकि अब जैन फेब में हम plant में लगातार रिपोर्टिंग करते रहते हैं, तो hibiscus plant में आप कम से कम तीन से चार साल का गैप रखिए तभी hibiscus plant को आप रिपोर्टिंग करिए, क्योंकि hibiscus plant को ज़्यादा कम टाइम का रिपोर्टिंग पसंद नहीं होता है। तो hibiscus plant को रूट बाउंड गमला ज़्यादा पसंद होता है। आपका plant काफ़ी दिन से फूल नहीं दे रहे हैं, plant का जो लीव्स है बहुत ही छोटा-छोटा आ रहे हैं, ग्रोथ बिल्कुल नहीं है, तो plant को आप रिपोर्टिंग कर दीजिए। अदरवाइज आपको plant को रिपोर्टिंग करना ज़रूरत नहीं है। इस तरह ऊपर का टॉप सॉइल अच्छे से गुड़ाई करके आप fertilizer देते रहिए, पीजीआर का इस्तेमाल करते रहिए, plant आपको बहुत ही अच्छा से ग्रो करेगा और फूल भी खिला के देगा।
आज का video में कोई कंफ्यूजन है तो ज़रूर आप मेरे को पूछ सकते हो। video आपको अच्छा लगे तो video को लाइक शेयर ज़रूर करा करिए। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आज का video यहाँ पे एंड करते हैं फ्रेंड्स, मिलते हैं और कोई नया इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव video के साथ। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening, take care and good bye.